दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी PM नरेंडर मोधी कहीं किसी कारे करम या विदेशी दोरे पर जाते हैं तो उनकी सुरक्षा के लिए तैनात बोडी गार्ड्स के पास एक ब्रीफ केस होता है लेकिन क्या आपको पता है कि यह क्यों होता है आखिर यह हर वक्त PM क साथ क्यों रहता है PM की सुरक्षा की जिम्मेदारी SPG की होती है SPG कमांडो ने सिर्फ देश के परधानमंत्री की सुरक्षा करते है बलकि उनके परिवार की भी रक्षा करते है इसी SPG कमांडो के साथ हमेशा एक ब्रीफ केस होता है जो बेहत खास होता है चलिए आपको पू ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहे हैं। दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों को भी शेयर करें। दोस्तो पूरे देश में चाहे PM मोदी की कोई भी रैली या कारेगरम हो। सुरक्षा का पूरा जिम्मा SPG का होता है जिसे लेकर SPG कमांडो काफी सतर्क रहते हैं। इसी क्रम में SPG हमेशा अपने साथ एक ब्रीफ केस रखती है। इस ब्रीफ केस में कुछ ऐसा होता है जो परदान मंत्री पर हमले के दोरान इस्तमाल के लिए बनाया गया है। असल में वो ब्रीफ केस है क्या चलिए आपको बताते है। मोदी के साथ कमांडो जो ब्रीफ केस लेकर चलते हैं असल में वो एक पोर्टेबल बुलेट प्रूफ शील्ड होती है जिसे हमले के दोरान खोला जा सकता है। जो की एनाईजी लेवल 3 की सुरक्षा प्रदान करती है। इस ब्रीफ केस में एक गुप्त जेब भी होती है जिसमें एक खास तरह की फिस्टल होती है। यदि PM के उपर किसी भी तरह का हमला होता है तो इस थिती में उनके बोडिगाड ब्रीफ केस में से गन निकाल कर PM को बचा सकते हैं हमले के वक्त परधान मंत्री को सुरक्षित करने के लिए उस शील्ड को नीचे की और जटका देते हैं जिससे शील्ड खुल जाती है ये एक तरह से ढाल का काम करती है दोस्तो परधान मंत्री जहां भी जाते हैं वहां हर एक स्टैप पर अचूक शूटर्स तैनात हैं PM को खत्रा पहुचा सकने वाले लोगों को यह शूटर्स कुछ ही सेकिंड में मारने की ताकत रखते हैं SPG में करीब 3,000 जवान है इनकी जिम्मेदारी परधान मंत्री, XPM और उनके परिवार को सिक्योर्टी प्रोवाइट करने की होती है इन जवानों को अमेरिका की सीक्रेट सर्विस की गाइडलाइन के अधार पर तयार किया जाता है यह FNF 2000 Assault Rifle, Automatic Gun 17M Revolver जैसे Modern Equipment से Less होते है SPG Commandos Belgium से Import की गई 3.5 kg की राइफल से Less होते है यह 1 मिनट में 850 राउंड फायर करने में Capable होते है इनकी रेंज 500 मीटर तक की होती है तो दोस्तों यह थी SPG और Briefcase की पूरी जानकारी आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बोक्स में जरूर बताए और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल FACTIV WORLD को सब्सक्राइब करें